अब यहाँ पे है one upon x square plus one x square plus four, किसका क्वेश्चन है? पार्शियल फ्रैक्शन का क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो चलो यहाँ पे है one upon x square plus one और x square plus four d x. तो ये कैसे ब्रेक होता है पार्शियल फ्रैक्शन से? एक्स स्क्वायर प्लस वन के फैक्टर नहीं होंगे, तो याद है वो ए एक्स प्लस बी एक साथ लेते हैं, वो लिखना पड़ेगा हमें। तो इस वाले के लिए लिखना पड़ेगा हमें a x plus b upon में एक्स स्क्वायर प्लस वन आएगा। फिर इसके भी फैक्टर नहीं हो रहे हैं तो बी तक ऑलरेडी हो चुका, अब सी एक्स प्लस डी लेना पड़ेगा और एक्स स्क्वायर प्लस फोर। क्या आप मेरी बात समझ गए वाला? ये स्टेप चेक करो, क्या आपको ये स्टेप समझ में आ गया कि एक्स स्क्वायर प्लस वन के लिए पहले ए एक्स प्लस बी आया और फिर एक्स स्क्वायर प्लस फोर के लिए सी एक्स प्लस डी आया। अब हम लोग क्या करेंगे, अलग अलग इंटीग्रेट कर देंगे, यानी इसका इंटीग्रेट करेंगे और इसको भी इंटीग्रेट करेंगे और ये ए बी हम सी डी बाद में निकाल लेंगे, ठीक है। चलो पहले इसका इंटीग्रेशन करेंगे, यानी a x plus b upon x square plus one का इंटीग्रेशन और यहाँ पे c x plus d upon x square plus four का इंटीग्रेशन। अब इसमें अगेन टू टर्म्स हैं तो सेपरेट डिवाइड कर दो, यानी a x upon x square plus one d x, separate divide कर रहे हो, सेपरेट इंटीग्रेशन भी, मतलब बी में भी डिवाइड करा और इसका भी इंटीग्रेशन, ठीक है, प्लस फिर ये हो जाएगा c x upon x square plus four d x plus d upon x square plus four d x, ऐसे आ जाएगा। ए कांस्टेंट में बाहर आ गया तो one upon x square plus one d x, इसमें बी बाहर आ जाएगा कांस्टेंट टर्म है, x square plus one d x, c बाहर आएगा तो x square upon sorry x upon x square plus four d x, d बाहर आ जाएगा तो ये d x upon x square plus four. Check करो ये वाला स्टेप, अभी मैंने वही जो बेसिक चीज़ें करते हैं वही किया है, आप एक बार देख लो फिर आगे हम लोग करेंगे। देखो तब तक वीडियो पॉज करके फिर खुद से लिखने की कोशिश करो, क्या आप इतना अच्छे से लिख पा रहे हो, समझ में आ रही सारी चीज़ें, ठीक है। अब देखो, देखो इसका अगर, अच्छा सॉरी इधर x है ना, ये x, a बाहर आ गया ना, ये x है, तो इस देखो इस वाले में और इस वाले में तो फॉर्मूला लग जाएगा, कुछ नहीं तो वन है ना, फोर को हम टू का स्क्वायर लिख लेंगे तो one upon a square plus x square, कौन सा फॉर्मूला, टेन वर्स का। सेम चीज यहाँ पे है, इसको वन का स्क्वायर लिख लेंगे तो one upon one plus x square tan inverse. अब जिसमें एक्स रहता है, जैसे इस वाले में भी एक्स है, इस वाले में भी एक्स है और नीचे एक्स स्क्वायर है, तो हम इसमें एक्स स्क्वायर प्लस वन को एक नया वेरिएबल लेट कर लेंगे टी, और यहाँ पे x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो। वन का डिफ्रेंशिएशन जीरो, एक्स स्क्वायर का टू एक्स, तो x डी एक्स कितना आ जाएगा, ये डी एक्स इधर भेज दो और टू को डिवाइड में कर दो, डी टी अपॉन टू, तो सब्सटीट्यूट कर देते हैं। तो a बाहर है, x डी एक्स बन गया d t upon two into one upon x square plus one किसके इक्वल है, टी के, प्लस बी। ये किसका फॉर्मूला है, one upon one plus x square, tan inverse x का लिख दो, बोलो जो चीज होती जा रही है, प्लस इसमें भी एक्स स्क्वायर प्लस फोर को एक नया वेरिएबल मान लो, चलो यू ले लिया मैंने, तो d u by d x क्या आ जाएगा, टू एक्स आ जाएगा। तो एक्स डी एक्स यहां भी क्या बन जाएगा, डी यू अपॉन टू, क्या बन जाएगा, डी यू अपॉन टू आ जाएगा। चलो यहां पे पुट करते हैं, सी तो बाहर हो जाएगा, एक्स डी एक्स बन गया डी यू अपॉन टू और ये वन अपॉन यू, डी बाहर है। इस फोर को अगर मैं टू का स्क्वायर लिख दूं, ठीक है, इस फोर को क्या लिख दूं, ये जो फोर है ना इरेज नहीं होगा, ये मैं ऐसे ही लिख देता हूं, टू का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो one upon a square plus x square होता है वन अपॉन ए, ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा, डी तो बाहर है, वन अपॉन ए, ए क्या है two, tan inverse x upon a, ये आप फॉर्मूला जरूर चेक कर लें। तो सब कुछ कर लिया और एक लास्ट में हमें एक कांस्टेंट टर्म और लेना पड़ता है, वो मैंने सी वन ले लिया, ठीक है। अब इनके भी इंटीग्रेशन कर लेते हैं। ये जो टू है बाहर कर दो constant term, one by t का इंटीग्रेशन होता है लॉग टी, तो लॉग टी आ गया यहाँ पे, b tan inverse x plus c, ये टू बाहर कर दो, ये आ गया तुम्हारा log u plus d by two tan inverse x by two plus का सी वन। अब ये टी और यू तो बाद में पुट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ये टी यू है और ये टी है। अब ए बी सी डी निकाल लेते हैं, ये ए बी सी डी जिसको हमें पुट करना है यहाँ, तो मैं ए बी सी डी आपको यहाँ निकाल के दिखाता हूँ, ठीक है। चलो हमने ए बी सी डी कहाँ से स्टार्ट करा था, यहाँ से, यानी इस चीज को, यानी हमने लिखा था one upon x square plus one x square plus four को क्या लिखा था हमने, इसको लिखा था a x plus b upon x square plus one plus c x plus d upon x square plus four, यही तो लिखा था, चेक करें हमने one upon x square plus one को क्या लिखा था, ये लिख दिया था, और one upon x square plus four को ये लिखा था, चेक करो ये चीज, ठीक है, यहां तक क्लियर है। तो अब अगर हम एलसीएम यहां पे लेते हैं तो हम एलसीएम लेके सिंप्लीफाई करते हैं, तो हमने ले लिया एलसीएम कितना, x square plus one x square plus four, ये हमने एलसीएम लिया, तो क्या आ जाएगा ए एक्स प्लस बी के साथ यहां पे हमारा आएगा x square plus four और सी एक्स प्लस डी के साथ आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, ये चेक कर लो इतना। और ये है तुम्हारा one upon x square plus one x square plus four, ऐसा, ठीक है, नोट करो इतना। और आप लोग देखो ए बी सी डी खुद से निकाल पा रहे हो कि नहीं निकाल पा रहे हो, क्योंकि यार देखो आप खुद से करोगे बहुत कॉन्फिडेंस आता है। मैं एज ए स्टूडेंट हमेशा इस चीज़ को समझता हूँ, ठीक है। ये कट गया, तो वन इक्वल टू मल्टीप्लाई करो तो ए एक्स का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर में होगा तो a x cube, a x का फोर में होगा तो फोर ए एक्स प्लस का बी एक्स स्क्वायर प्लस का फोर बी, फिर इसका करो सी एक्स क्यूब प्लस का सी एक्स प्लस का डी एक्स स्क्वायर प्लस का डी। चलो एक्स क्यूब में क्या क्या है, यहाँ पे ए, यहाँ पे सी, ठीक है, तो ये और ये टर्म निपट गया। एक्स स्क्वायर में क्या है, बी एक्स ये और ये बी प्लस डी। एक्स में क्या है, फोर ए एक्स और सी एक्स, यानी कि फोर ए प्लस का सी। कांस्टेंट टर्म में क्या है, फोर बी और डी। क्या सारे टर्म कवर हो गए, देख लो, फोर बी प्लस का डी। देखो दो चार छः आठ, दो चार छः आठ, यानी सारे टर्म निपट गए हैं। वन, एक्स क्यूब का कोई टर्म नहीं है, इसका मतलब ए प्लस सी जीरो है। एक्स स्क्वायर का भी कोई टर्म नहीं है, बी प्लस डी जीरो है। फोर ए प्लस सी भी जीरो है, और फोर बी प्लस डी जो है वो यहाँ पे वन है, कांस्टेंट टर्म। तो सी की वैल्यू तो यहाँ माइनस ए आ गई और डी की वैल्यू माइनस बी आ गई। मतलब देखो आप चार इक्वेशन होते, चार वेरिएबल, कभी कभी बहुत सिंपल इक्वेशन होती, कभी थोड़ी कॉम्प्लेक्स। टारगेट ये रखा करो कि एक इक्वेशन से डी की वैल्यू निकाल लिया करो, एक से सी की वैल्यू, और वो डी और सी की जो वैल्यू है, जैसे मैंने सी निकाला है डी, इन दोनों को इन दोनों में रखोगे ना तो यहां से ए बी में इक्वेशन आएगी, वो सॉल्व हो जाएगी। देखना अब जैसे ये है फोर ए और सी की वैल्यू यहाँ माइनस ए है तो माइनस ए रखा, तो देखो यहाँ पे फोर ए माइनस ए, तो यहाँ पे तो ए जीरो आ गया, बड़ी अजीब बात हो गई, ये तो जीरो कर देगा। चलो, और अगर ए जीरो है तो क्या भैया सी भी जीरो हो जाएगा? <laughs> खतरनाक हो गया तो। अच्छा ए सी तो यहाँ जीरो ही हो गया। अच्छा फोर बी, डी की वैल्यू माइनस बी है तो three b equal to one, तो बी तो यहाँ पे वन बाई थ्री आया, और अगर बी वन बाई थ्री आया तो डी है माइनस बी, तो डी कितना आएगा, माइनस वन बाई थ्री। तो भाई अब जरा पुट करते हैं और अपने आंसर चेक करते हैं। तो भैया अगर ए की वैल्यू जीरो है, यानी ये जीरो है, तो ये टर्म पूरा जीरो हो जाएगा क्या, ठीक है। बी की वैल्यू है one by three tan inverse x, और सी की वैल्यू अगर जीरो आई है तो ये टर्म पूरा जीरो हो जाएगा, और डी की वैल्यू है माइनस वन बाई थ्री, तो अगर हम डी की value minus one by three रखेंगे और डिवाइड में तो टू पहले से है, और ये tan inverse x upon two plus का सी वन, ठीक है, तो ये आ जाएगा one by three tan inverse x ये माइनस का one by six tan inverse x by two plus का सी वन, ये आंसर आ जाएगा। समझ में आया? तो देख लेते हैं आंसर हमारा सही है गलत है, कुछ हो गया तो वैसे बिल्कुल सही निकला है, ठीक है, आप बुक में चेक कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा सी वन वो सी ए की बात होती है, नहीं तो कहो सर आपका सी वन है इसमें सी आ रहा है, कांस्टेंट है, आप के भी लिख सकते हो, कोई वो नहीं है, ठीक है, यही दे रखा है। चलो तो फाइनली आपने नोट तो कर ही लिया होगा मैंने, ठीक है। अब नेक्स्ट करा जाए।